हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और खूब मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। तो क्या आपको अपना जीवन बाकी लोगों से कुछ अलग सा नहीं दिखाई देता है? कुछ हटके बिल्कुल दिखाई देता होगा। और जब आप अपने जीवन के विषय में सोचना शुरू करते हैं तो सबसे पहले प्रॉब्लम से ही शुरुआत होती है। आपको ऐसा लगता है ना कि मेरा जो जीवन है ना वो समस्याओं का एक पोटली है, इसमें बस प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है और कोई अच्छी चीज है ही नहीं। तो इसलिए आपको अपना जीवन और बाकियों से अलग लगता होगा। और सबसे बड़ी दिक्कत तो ये भी है, सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि आपको इसी दिक्कत में, इसी प्रॉब्लम में कुछ करना भी है अपने लाइफ के लिए, अपना नाम भी कमाना है और ज़रूरत कह लीजिए, अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए आपको पढ़ लिख के या कोई काम जो शुरू किए हैं उसमें आपको एकदम मतलब सफलता हासिल करनी है इसी प्रॉब्लम में ही। ये बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है कि सीधे सीधे तो होता नहीं है, इतनी सारी दिक्कतों में हम कैसे करेंगे। फिर आप क्या करने लगते हैं, कंपेयर करने लगते हैं बाकी लोगों से कि भाई उसके जीवन में कितना अच्छा है, मेरे जीवन में प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। तो जरा एक चीज सोचिए, इन्हीं प्रॉब्लम को ही सोचिए। जब हम जब हम इसी पर उतारू है ना, प्रॉब्लम को सोचने पर उतारू है, तो इन्हीं को सोचिए कि जब हम हजार बार समस्याओं को सोच सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम को ही गिनाते रहते हैं, मेरे साथ ये दिक्कत, मेरे साथ ये दिक्कत, मेरे साथ ये दिक्कत, तो कहने का मतलब कि अपने माइंड में हमेशा निगेटिव थॉट ही लाते रहते हैं। तो क्या कभी हजार बार इतना ये करने से क्या आप कुछ नया नहीं कर सकते अब? अरे भाई, अभी तक तो यही करते आ रहे हैं, तो आपको क्या कुछ फायदा हुआ? आप बहुत आगे निकल गए? आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि नहीं नहीं मैंने तो जीवन में कुछ कर लिया ये निगेटिव थॉट ला ला के? नहीं हुआ। बहुत अपने आप को एकदम जीरो पे समझ रहे होंगे, एकदम पीछे चले गए होंगे। तो जरा आप चेंज करिए ना, अपना मोड थोड़ा चेंज करिए। अब अभी तक निगेटिव वाला मोड ऑन था, अब पॉजिटिव मोड जरा मेरे कहने से ऑन करके देखिए। आज से बस सकारात्मक बातें सोचना शुरू करिए, अच्छी चीजें सोचना शुरू करिए। माना कि कठिन है, जो चीजें चल रही हैं, जो हमें दिख रही हैं, हम बस वही करते हैं, वही हम कहते हैं ना कि वर्तमान में जिंदा है, हम उन्हीं को देख देख के आपको सामने समस्या दिख रही है तो आप उसी पे फोकस किए हुए हैं। तो जरा आज से थोड़ा चेंज करिए और अपना ब्राइट फ्यूचर देखना शुरू करिए कि भाई ये पर्दा है समस्याओं का, इस पर्दे को जब हम हटाएंगे तो उसके पीछे एक बड़ा सुनहरा भविष्य हमारा दिखाई दे रहा है। लेकिन ये पर्दा हटाने के लिए हमें आगे बढ़ना पड़ेगा। मान लीजिए पर्दा लगा है दरवाजे पे, तो आपको आगे बढ़ना पड़ेगा, दोनों हाथ उठाना पड़ेगा, उस पर्दे को ऐसे ढकेलना पड़ेगा, फिर आपका ब्राइट फ्यूचर आपके सामने है। आप, आप ही को कोशिश करना पड़ेगा। तो ये चीज समझ रहे हैं आप कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ कि कोशिश आपको ही करनी है। ये जो अभी सिचुएशन है आपका, और ये तो हंड्रेड परसेंट तय है कि अभी जो है वो बदलेगी चीजें, ऐसा तो है नहीं परमानेंट। तो अभी आपको अगर लाइफ अपनी एकदम सबसे अलग लग रही है बाकी लोगों से, तो आपको इसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए।
और ये सोचना चाहिए ना कि भाई जब अलग भगवान ने कर ही दिया है प्रॉब्लम से, है ना, प्रॉब्लम से अलग कर दिया है, तो आप कुछ अलग करके ही दिखाते हैं, हाँ, कुछ अलग करके भगवान को चैलेंज दे दीजिए एक तरह से कि भाई भगवान जी आपने ऐसा कर दिया तो मैं चलिए अब आपके ही बताए रास्ते पे चल रहा हूँ। जब आपने अलग करने के सोच ही लिया है बाकी लोगों से, समस्या दे दे के, दुख दे दे के, तकलीफें दे दे के, तो अब मैं पढ़ लिख के और या तो अपने कुछ भी ऐसा करके कि मैं अपनी लाइफ में सफल होऊँगा और अब अलग ही अपने आप की, अपनी जिंदगी में बाकी लोगों से एक आम आदमी बन के मैं नहीं रहूँगा, कुछ अलग ही करके दिखाऊँगा। तो ये अगर आप सोच लेते हैं तो क्या दिन क्या रात, क्या सर्दी क्या गर्मी, क्या प्रॉब्लम क्या खुशी क्या गम, कुछ भी मैं कहूं, आप अपने सपनों को पूरा करने के लिए एकदम उतारू हो जाएँगे, दिन रात एक करेंगे। तो ये चीज आपको आज से ही शुरू करना है। और अगर मुझसे कोई कहे कि आप अपने लाइफ के मतलब एक सारांश बताइए, थोड़ा सा एक शब्दों में कहिए कि कैसी आपकी लाइफ है, थी और अभी, क्या आपने बहुत, आपकी लाइफ बहुत खराब थी, क्या आप, अभी आपकी लाइफ बहुत अच्छी है? तो मैं अपनी लाइफ को कभी भी खराब नहीं कहूँगी। जानते हैं क्यों? क्योंकि मैं उसको एक जरिया मानती हूँ। देखिए, जब आप सफल होंगे, आप कुछ करेंगे और उसका आपको बेनिफिट मिलेगा, पॉजिटिव चीजें मिलेंगी, तो आपको अनुभव होता है कि वो चीजें हुई क्यों थी। मुझे ऐसा महसूस होता है कि मेरी लाइफ कहीं से न पहले खराब थी, न है, न मैं आगे करने दूँगी किसी को, क्योंकि लाइफ मेरी है, मरना जीना तय है, आए हैं तो जाएँगे भी। तो इसीलिए जितनी भी जिंदगी है उसमें अच्छा कर्म करेंगे, लोगों की हेल्प करेंगे, सबसे पहले हम अपनी हेल्प करेंगे। जब अपने हम सक्षम रहेंगे तो हम दूसरों की हेल्प कर सकते हैं। मेरी लाइफ कतई खराब नहीं थी, उस समय लगता था जैसे आपको अभी लग रहा है अपनी लाइफ को देख के, ये एक बहाना है। प्रकृति को ना, प्रकृति देती है ये चीजें। आपकी लाइफ अलग बना रही है ना समस्याओं से, आपको लगता होगा कि मेरी जिंदगी में क्यों, मेरी जिंदगी में ऐसा क्यों, इसलिए क्योंकि आपको कुछ अलग करना ही है। आप बाकी लोगों को देख लीजिए, जिसकी जिंदगी में सब कुछ सामान्य है तो वो बहुत कुछ कर नहीं पाएगा। ऐसा नहीं है कि बहुत ही वो अपने दम पे, हाँ किसी के जरिए चढ़ सकता है, लेकिन वो चीजें भी टिकाऊ नहीं होती हैं। आप जो अनुभव कर करके एक एक सीढ़ी ऊपर चढ़ेंगे ना, तो फिर कभी गिरेंगे ना तो संभल जाएँगे। लेकिन अगला व्यक्ति किसी के हेल्प लेके किसी जरिए से ऊपर चढ़ रहा है, बड़ी तेजी से तो ऊपर चढ़ जाएगा लिफ्ट की तरह से, लेकिन अगर बीच में लिफ्ट खराब हुई तो बचने का कोई चांस नहीं है। तो इसीलिए आप जो भी काम कर रहे हैं, अगर आप कछुआ का ही चाल चल रहे हैं, लेकिन रोज रेगुलर, कहते हैं ना कि एक गति से उसको तेज धार देते रहिए, लेकिन रेगुलर आप एक दृढ़ संकल्प के साथ जो भी काम कर रहे हैं, लगातार कर रहे हैं, तो हंड्रेड परसेंट मानिए कि जीत आपकी ही होगी। और आप कभी भविष्य में आपको बस एक नहीं, एक नौकरी नहीं मिलेगी, मैं बार बार एक नौकरी ही नहीं मिलेगी, जीवन के ऐसे ऐसे अनुभव मिलेंगे ना कि आप अपने साथ साथ कम से कम हजारों लोगों को ना साथ अपने लेके जाएँगे कि वो व्यक्ति भी मोटिवेट होगा और आगे बढ़ेगा।
तो वही बात है कि मैं अपनी ज़िंदगी को कभी नहीं खराब कहूँगी, क्योंकि अगर शायद वो चीज़ें नहीं होती मेरे साथ तो मैं भी घर के किसी कोने में पड़ी रहती और कहते हैं ना कि चूल्हा चौका जो होता है वहीं तक मेरी ज़िंदगी सिमट के रहती, कभी कुछ अपने लिए नहीं कर पाती। मैं जो एक होता है ना हर एक इंसान का, मैं कहूँगी इसमें सभी लोग हैं कि एक होता है कि मेरी ज़िंदगी ऐसी हो, स्वतंत्र होना होकर रहना चाहता है, सबको लेके भी चलना चाहता है, लेकिन वो अपनी लाइफ अपने हिसाब से जीना चाहता है, उसके शौक होते हैं कुछ। तो ये तो आपका तभी पूरा होगा जब आप अपने पैर पे होंगे, अपने उड़ान को ना पंख दे पाएँगे। आपके पंख माना कि काट दिए हालातों ने, तो अभी जान लीजिए कि उस हालात को सिर झुका के स्वीकार करने की ज़रूरत है, उस पर बिल्कुल भी आपको रिएक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। एक टाइम था कि मैंने उस सिचुएशन को स्वीकार किया था, उसमें ही जीना शुरू कर दिया था, लेकिन कुछ समय के बाद चीज़ें बदलती हैं। बार बार मैं कह रही हूँ कि चीज़ें बदलती हैं। अभी आपके जीवन में जो भी तकलीफ़ है, जो भी मेंटली आपको टॉर्चर किया जा रहा है या मेंटली आप परेशान है, फिजिकली परेशान है, बीमारी है, जो भी है, चीज़ें बदलेंगी, बस आपको प्रयास करना पड़ेगा। वही मैंने कहा कि ये जो शीशे पे अगर धूल जम गई है, दुखों की, तकलीफ़ की, जो भी है, तो इसको साफ़ करना, अगर आप चाहते हैं कि आपको अपनी छवि साफ़ दिखाई दे, तो ये जो शीशा लगा है ना हमारी ज़िंदगी का जो आईना है, इस पे जो धूल इन सब चीज़ों की है, समस्याओं की जो धूल है, तो अपनी छवि को साफ़ देखने के लिए उस धूल को साफ़ करना पड़ेगा। तो आपको एक डस्टर लाना पड़ेगा, अपना ही हाथ पैर चलाना पड़ेगा, आपको ही साफ़ करना पड़ेगा। क्योंकि अगले को कोई गर्ज नहीं पड़ी है कि उसकी ज़िंदगी बीत रही है, उसकी उम्र निकल रही है, उसके कुछ शौक हैं, वो जीना चाहता है, जीना चाहती है। अगला तो आपके मुँह पे आपकी बात करता है और पीठ पीछे जैसे ही आप कहीं जाते होंगे, हटते होंगे, उसको आनंद आता होगा कि अगला परेशान है। आजकल 99% लोग ऐसे हैं जो आपके दुख से खुश होने वाले हैं। एक परसेंट मैं कहूँगी जिसमें आपके माँ बाप आते हैं, मैं ऐसा मानती हूँ, और भाई बहन का भी कोई भरोसा नहीं है, वो लोग भी जलने लगते हैं टाइम के आने के बाद। तो मैं एक परसेंट लोग की बात करूँगी जो खुश होते हैं, आपके गुरु होते हैं वो खुश होते हैं, जो आपको मार्गदर्शन, आपका मार्गदर्शन करते हैं, उनको खुशी होती होगी। एक परसेंट लोग आपके दुख से, मतलब दुख से दुखी होते हैं और क्या कहते हैं कि आपके सुख से वो सुखी होते हैं, आप खुश होते हैं आपकी कामयाबी से। लेकिन ज्यादातर लोग ऐसे ही होते हैं कि आपके मुँह पे आप वाली बात करने के बाद उनको बहुत ही आनंद आता है आपके दुख तकलीफ़ से। तो क्या किसके सामने कहना है, किसके सामने शेयर करना है, ना करें तो सबसे बेहतर है किसी के सामने अपने दुख तकलीफ़, ईश्वर से बड़ा कोई नहीं है, वही आपका जो भी करेंगे उद्धार वही करेंगे। तो भाई हाथ पैर चलाइए। अभी तक हज़ारों जब थॉट आपके निगेटिव माइंड में आ सकते हैं तो भाई हज़ारों मतलब ये पॉजिटिव थॉट क्यों नहीं आ सकते हैं? करना तो हमें है ना, अपने मोड को चेंज करिए, निगेटिव से पॉजिटिव पे लाइए, क्योंकि अभी तक निगेटिव रह के आप देख चुके हैं आपने कुछ हासिल नहीं किया। अब समय है अपने आप को बदलने का। कभी भी आप अपने आप को बदल सकते हैं, उम्र कोई भी मायने नहीं रखती रखती कि आप 20 के हैं, 25 के हैं, 30 के हैं, 35 के हैं, 40 के हैं, 50 के हैं।
और सफलता बस एक गवर्नमेंट जॉब ही नहीं होती है, अपनी लाइफ में success होना, जो जो चीज आपने चाहा उसको पा लेना, वही व्यक्ति सफल है। तो आप जिस भी काम में सोचे, जो भी आपने सोचा है, सरकारी नौकरी सोचे हैं, लाइफ में कोई बिजनेस शुरू किया है, लाइफ को अच्छे से एंजॉय करना, आप, आपकी कोई हॉबी है उसको बढ़ाना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, तो आप अब से लग जाइए। लाइफ में कितनी भी निगेटिव चीजें हैं तो क्या हुआ, लेकिन अब से आप आगे बढ़ने का प्रयास करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कोई बात होगी तो कमेंट के माध्यम से बताइएगा।